Hello student, free Indian coaching में आप सभी का स्वागत है। जैसा कि आप लोग जानते हो कि आप लोगों के रिवीजन टेस्ट चल रहे हैं, जो कि कोविड नाइन्टीन की वजह से आप लोगों के ओपन बुक एग्जाम हो रहे हैं, ठीक है। तो कुछ स्टूडेंटों को पेपर करने में प्रॉब्लम होती है, तो देखिए आज हम प्रश्न क्रमांक एक से प्रश्न क्रमांक चार तक के सभी प्रश्नों का डिस्कस करते हैं, सभी का सॉल्यूशन आपको बताने वाले हैं। तो वीडियो को ध्यान से देखिए और पूरा देखिए। तो चले प्रश्न क्रमांक एक से स्टार्ट करते हैं, जिसमें दिया गया है सही विकल्प चुनकर लिखिए। तो यहाँ पर एक अभिक्रिया दी गई है, इस अभिक्रिया को आपको बताना है कि कौन सी अभिक्रिया है। तो यहाँ पर आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं, तो चार ऑप्शन में से आपको बताना है का कौन सी अभिक्रिया इसमें से है, ठीक है। मतलब जो अभिक्रिया दी गई है उपरोक्त अभिक्रिया का उदाहरण है, तो बताना है आपको कि किस अभिक्रिया का उदाहरण है। तो यहाँ पर आपको चार अभिक्रिया दी गई है, जिसमें से आपका सा नंबर में दिया है ना विस्थापन अभिक्रिया, तो विस्थापन अभिक्रिया का आपका उदाहरण है ये, तो आपका सा आंसर इसका सही होगा। इसके बाद में देखिए सेकंड, निम्न में से कौन प्रबल अम्ल नहीं है। तो यहाँ पर देखिए चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं, तो आपका बा आंसर सही होगा H two C O three. ये आपका क्या है, निम्न में से कौन सा प्रबल अम्ल नहीं है, तो ये आपका प्रबल अम्ल नहीं है, बाकी सभी हैं जो वो अम्ल हैं, ठीक है। इसके बाद में थर्ड देखिए, वृक्क के चरण इकाई कहलाती है। तो इसका देखिए फोर्थ यहाँ पर आपको ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से आपको बताना है, तो इसका भी आपका बा आंसर नेफ्रॉन सही होगा। देखिए आपको इस वीडियो के माध्यम से एक सूचना और देना चाहता हूँ, जो आपके अभी बोर्ड एग्जाम होंगे मार्च या अप्रैल में, ठीक है। तो ये आपका जो रिवीजन टेस्ट हो रहा है, इसमें से फुल चांस बनते हैं कि आपके इसी में से क्वेश्चन गारंटी से कुछ परसेंट पूछे जाएंगे, ठीक है। इसमें से आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सभी आपको दिए गए हैं, जो इन सभी क्वेश्चन को आपको याद कर लेना है, ठीक है। जो आपको मैं आपको बाद में बताऊंगा, आपको वो सभी क्वेश्चन याद करना है, तो वीडियो को लास्ट तक देखना प्लीज़, ठीक है। आपके वार्षिक बोर्ड में आपको हेल्प मिलेगी। देखिए अभी क्या है कि कोविड नाइन्टीन की वजह से आप लोगों के ओपन बुक एग्जाम लिए जा रहे हैं, ठीक है। फिर आपके जो वार्षिक बोर्ड होंगे उसमें कोई नकल नहीं होगी, ठीक है। तो आपको पढ़ना पड़ेगा, इसलिए आप ध्यान से देखिए वीडियो। चलिए आगे बढ़ते हुए हम लोग प्रश्न क्रमांक चार पर पहुंच गए थे। तो इसमें दिया गया है हाइड्रा में प्रजनन किस विधि द्वारा होता है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए चार विधि दी गई हैं, तो इसमें से आपको सही ऑप्शन बताना है। तो इसमें से आपका सा आंसर है या सा आंसर आपका सही होगा, ठीक है। पुनः पुनरुद्ध भवन, ठीक है, इसका सा आंसर सही होगा। इसके बाद में फाइव देखिए, तारों के टिम टिमाने का कारण है। तो यहाँ पर आपका आंसर इसका अपवर्तन होगा, ठीक है। अपवर्तन के कारण क्या है, तारे टिमटिमाते हैं। चलिए आगे बढ़ते हुए हम लोग देखते हैं यहाँ पर इसका अपवर्तन था। अब प्रश्न क्रमांक जो दूसरा है, इसमें आपको रिक्त स्थानों की पूर्ति करना है, ठीक है। तो यहाँ पर देख दिया गया आपको गोले दर्पण की फोकस दूरी उसकी वक्रता त्रिज्या की खाली स्थान होती है। तो यहाँ पर आपको आधी लिखना है, ठीक है, क्योंकि जो गोलीय दर्पण होता है उसकी फोकस दूरी उसकी वक्रता त्रिज्या की आधी होती है, वन बाई टू, ठीक है। मतलब कि यहाँ पर आप लोग आधी लिख सकते हो, आधी, ठीक है।
अब देखिए आगे, सेकंड क्वेश्चन आपको दिया गया है, पौधों में खाद्य पदार्थों का स्थानांतरण खाली स्थान ऊतकों द्वारा होता है। तो यहाँ पर आपको फ्लोएम इसका सही आंसर होगा फ्लोएम, ठीक है, यहाँ पर आपको फ्लोएम लिखना है। इसके बाद में आगे देखिए, क्रेब्स चक्र क्रिया खालिस्तान के अंदर पूर्ण होती है, तो ये माइक्रोकॉन्डिया के अंदर पूर्ण होती है, आपने पढ़ा होगा माइ माइक्रोकॉन्डिया, ठीक है। तो यहाँ पर आपको क्या लिखना था, माइक्रोकॉन्डिया, ठीक है, तो यहाँ पर आप लोगों को माइक्रोकॉन्डिया लिखना था, ठीक है, यहाँ पर आप माइक्रोकॉन्डिया लिख सकते हो। इसके बाद में आगे देखिए, मेंढक के हृदय में खालिस्तान कक्ष होते हैं, तो मेंढक के हृदय में आपको बताना है कितने कक्ष होते हैं, तो मेंढक के हृदय में तीन कक्ष होते हैं, ठीक है, तो यहाँ पर आप लोग तीन भी लिख सकते हो, यहाँ पर तीन, ठीक है, तो इसका आंसर क्या होगा, तीन होगा, ध्यान से सुनिएगा। इसके बाद में देखिए, लोहे में जंग लगना खालिस्तान क्रिया कहलाती है, तो लोहे में जंग लगना कहलाती है संचरण अभिक्रिया, ठीक है, संचारण, ये यहाँ पर लिखा है संचारण, ठीक है, तो लोहे में जंग लगना क्या कहलाता है, संचारण। इसके बाद में प्रश्न क्रमांक तीन देखिए, इसमें आपको सही जोड़ी बताना है, तो सही जोड़ी आप ध्यान से देखिए, इसमें ब्रंजक चूर्ण, तो इसकी क्या होगी, तो इसका सा आंसर होगा जो first C A O C L two, तो ये आपका सही आंसर होगा। इसके बाद में देखिए प्लास्टर ऑफ पेरिस, तो यहाँ पर देखिए आपको कहीं प्लास्टर ऑफ पेरिस का फॉर्मूला दिख रहा है, जी हाँ, देखिए बा नंबर में C A S O four into one by two H two O, तो ये आपका बा आंसर सेकंड का सही होगा। इसके बाद में आपको जिप्सम दिया है, तो जिप्सम का सूत्र देखिए कहाँ पर दिया गया है, आपको ध्यान से देखिएगा, जे दिया गया आपको C A S O four two H two O. इसके बाद में फोर्थ देखिए ऑक्जेलिक अम्ल, तो इसका भी आपको फॉर्मूला दिया गया होगा, तो यहाँ पर देखिए the number fourth C double O H total का होल टू, ठीक है। इसके बाद में देखिए सिरका, तो यहाँ पर आपको सिरका कहीं दिख रहा है, ई नंबर में देखिए C H three C double O H, ये कहलाता है सिरका, ठीक है। अब आगे बढ़ते हुए प्रश्न क्रमांक फोर्थ देखिए, एक वाक्य या फिर एक शब्द में आपको उत्तर बताना है इसमें, ठीक है, तो आप एक शब्द में लिख सकते हो या फिर आप एक वाक्य में भी लिख सकते हो। चलिए तो प्रश्न क्रमांक फोर्थ का फर्स्ट देख लेते हैं। नींबू और संतरे में उपस्थित अम्ल का नाम लिखिए। नींबू और संतरे में कौन सा अम्ल पाया जाता है, आपको उसका नाम बताना है, ठीक है। तो कौन सा अम्ल पाया जाता है आप कमेंट में ज़रूर बताइएगा। तो इसमें अम्ल पाया जाता है साइट्रिक अम्ल, ठीक है, आप उसको साइट्रिक या फिर आप सिट्रिक अम्ल भी लिख सकते हो। इसके बाद में आप देख सकते हो शुद्ध जल में हाइड्रोजन आयनों की सांद्रता कितनी होती है। तो शुद्ध जल में जो आपके हाइड्रोजन पाए जाते हैं उसमें आयनों की सांद्रता बताना है, तो यहाँ पर होती है दस पे माइनस सात की पावर, ठीक है, दस पे माइनस सात की घात, ठीक है, यहाँ पर आप जी भी लिख सकते हो साथ में ग्राम में, ठीक है। अब देखिए लेंस की क्षमता का सूत्र लिखिए, तो यहाँ पर आपको लेंस की क्षमता का सूत्र बताना है, जो कि होता है लेंस की क्षमता बराबर, ठीक है, तो यहाँ पर आप लोग लिख सकते हो लेंस की क्षमता बराबर एक बटे फोकस दूरी, एक बटे फोकस दूरी, ठीक है, लेंस की क्षमता का ये सूत्र होता है। इसके बाद में देखिए फोर्थ, दर्पण सूत्र लिखिए। तो यहाँ पर आपको दर्पण सूत्र बताना है, जो कि होता है, यहाँ पर आप लिख सकते हो एक बटे एफ बराबर एक बटे you plus एक बटे भी, ये होता है आपकी दर्पण सूत्र, ठीक है। दर्पण सूत्र आपने क्लास टेंथ में जरूर पढ़ा होगा, ठीक है। अब आगे भी आप क्लास इलेवेंथ और ट्वेल्थ में भी आप दर्पण सूत्र निकालना पड़ेंगे, ठीक है, कैसे इसको निकाला जाता है। इसके बाद में देखिए प्रश्न क्रमांक पाँच, जिसमें आपको दिया है प्लेनेरिया में प्रजनन की विधि का नाम लिखिए। तो इसमें आपको प्रजनन की विधि का नाम बताना है, जिसे हम अलेगिंग कहते हैं, ठीक है, अलेगिंग, ऐसा इस प्रकार लिखिए, देखिए अलेगिंग, इस प्रकार आपको लिखना है अलेगिंग, ठीक है, अलेगिंग, ठीक है। इसके बाद में देखिए प्रश्न क्रमांक पाँच से, जिसमें आपको दो दो मार्क्स में दिए गए हैं, तो एक या दो लाइन में इसका आंसर होता है। तो आप सभी क्वेश्चन को याद कीजिए ध्यान से, क्योंकि आपको वार्षिक बोर्ड में अभी तो आपको ओपन बुक एग्जाम हुआ है या फिर हो रहा है, ठीक है, तो आप तो बुक में से अभी देख कर लिख दोगे, लेकिन बाद में जो आपका वार्षिक बोर्ड होगा ना, उसमें आपको नकल नहीं मिलेगी, कॉपी करने नहीं मिलेगी, इसलिए आप ध्यान से सभी क्वेश्चन को याद करना है, ठीक है। तो यहाँ पर जो यहाँ पर जो क्वेश्चन दिए गए हैं सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं, इसलिए आप स्क्रीनशॉट लेकर रखिए। यदि आप एग्जाम पेपर को कहीं खो देते हैं तो आपके पास स्क्रीनशॉट जरूर होंगे, ठीक है। तो आप यहाँ से स्क्रीनशॉट लीजिए, स्टार्ट कीजिए, यहाँ पर लीजिए पहले, इसके बाद इसका भी आप स्क्रीनशॉट लीजिए, इसके बाद यहाँ से लीजिए, सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हैं। इसके बाद यहाँ पर भी आप स्क्रीनशॉट लीजिए, यहाँ पर अब ले लीजिए यहाँ पर, ठीक है। इसके बाद ये लास्ट स्क्रीनशॉट ध्यान से लीजिए, और इसमें जो क्वेश्चन दिए गए हैं सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं, एक भी स्किप मत करना, सभी को याद करना, क्योंकि आपके वार्षिक बोर्ड में से इसी में से कम से कम तीस से चालीस परसेंट क्वेश्चन रिपीट होंगे। तो आशा करते हैं आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा होगा। इसी प्रकार के वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, साथ में बेल आइकन प्रेस कर लेना, क्योंकि जो भी आपके रिवीजन टेस्ट चल रहे हैं ना, उन सभी के क्वेश्चन पेपर यहाँ पर उपलब्ध कराए जाएंगे विथ आंसर with solution, ठीक है। और वीडियो को अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा इसे शेयर कीजिए। धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।